हेलो आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि कैसे जूम का वीडियो हम डाउनलोड कर सकते हैं इसके लिए हम कोडिंग थोड़ा सा यूज करेंगे और यूज करके कोडिंग यूज करके हम आप वीडियो को डाउनलोड करेंगे इश्यू क्या है Zoom के साथ कि यहाँ पर कोई download का बटन नहीं है अगर आपने कोई lecture download किया है lecture record कर लिया है या फिर webinar record कर लिया है तो कोई option यहाँ पर available नहीं है downloading का तो यह एक इश्यू है तो हम क्या करेंगे थोड़ा सा coding use करेंगे HTML basic और इसको download कर लेंगे इस video को so educational purpose के लिए हम उसको बाद में देख सकते है save करके करना यह है हमें कि inspect element करना है यहाँ पर और inspect element करके हमको सिर्फ video tag find out करना है so यह मिल गया हमें video tag यहाँ पर यह मैं थोड़ा सा बढ़ा कर लेता हूँ मैं इसको increase कर लेता हूँ sizes की और यह video मैं अभी यह जो tag है इसको मैं copy कर लूँगा अब क्या करेंगे body में कहीं पर इस tag के start में मैं edit html कर लेता हूँ edit as a html करना है आपको और यहाँ पर इसको paste कर लेते है ओके नाव हमें अभी यह video नहीं चाहिए tag तो इसको हटा देते हैं हम इस tag को सिर्फ हमें url चाहिए इसका इसलिए क्या करेंगे हम इसको हटा देंगे पूरी तरह से और यहाँ भी end में भी tag ending जहाँ पर हो रहा है उसको हम यह वारा जो है इसको हटा देंगे और फिर से url में जाके यहाँ पर ahref यह basic tag है html का इसमें होता यह है कि आप link दे सकते हैं किसी भी video का किसी भी file का तो आप उसको download भी कर सकते हैं क्योंकि यह link वो वर्क हो जाएगा so ahref यहाँ पर tag मैंने start कर दिया यहाँ पर मैं लिखता हूँ download download now okay और इसको close कर देंगे इस anchor tag को चाहिए तो आप target दे दो okay so यहाँ पर हमने यह code complete कर दिया आप इसे बाहर आएंगे हम यहाँ पर देखो download का button मिल गया हमें so download को अगर आपने किया और right click और save link as किया तो आपकी file save हो जाएगी देखो MP4 file यह save हो रही है already मैंने करके रखिये यहाँ पर से से हो चाहिए replace it yes so this is how we can download all the videos of your recording जो भी आपने record करके रखा है zoom का video वो recording आपको zoom के अंदर मिल जाता है तो आप educational purpose के लिए उसको download करके बात में आराम से देख सकते है thank you very much